नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग आप सभी का बहुत-बहुत सौगत है अटेट 247 के इस शांदार चैनल पर जहां पर आपको क्लास 12, क्लास 11 और साथ ही साथ आप लोग सब भड़ें तरीके से और मैं आपको दिखाए दे रहा हूँ बढ़िया लग रहों अधिए दे रहा हूँ बढ़िया तो मैं लगता ही हूँ है जी आज में लोग क्या पढ़ने वाले हैं हम सब भी लोग डिसकस कर लेते हैं एक साथ पहले तो तो आज हम देखने वाले यह chapter वो भी complete एक बार में कोई दो बार का तीन बार का काम नहीं होगा वाई सब एक बार में देखेंगे आज हमारे इद्रस में आपको मिलने वाला है डीटेल एक्टेलेशन स्नेप शॉट ख्लास 11 का चेप्टर नंबर टू है और यह चैप्टर जी लिख अक बार में लिखाए कि सो लिकलें बहुत अच्छे से आप लोगो समझना है जो भी questions है जो भी queries है आपको कहां से पूछ ले नहीं है आपको पूछ ले नहीं comment section में आ करके ठीक है चलो हम लोग बढ़ता है अपने काम की ओर जिसके लिए हम लोग यहाँ पर इकटे हुए सबी लोग मिल करके so let's get started हम से बोला जा रहा है इंट्रोड़क्शन पहले तो देख लो बढ़िया लग रहा है फॉंट तुम को दाइड्रेस भाई अधित भाई अब यहां पर एक एक ऐसी situation बनी हुई है कि भाई साब जो यहूदी लोग है उन पर हो रहा है आक्रमण और जब उन पर आक्रमण हो रहा है तो एक बंदी है लेडी एस या मिसस एस और मिसस एस को अपना घर छोड़ करके जाना पड़ रहा है किसी कारण से क्योंकि वहां पर बहुत जादा आ अगर यहां पर आकर की हमला हुआ तो लोग तुमको भी वैसे भी खतम कर देंगे और तुम्हारा सामान भी चुरा ले जाएंगे इससे अच्छा है मैं तो यहूदी हूँ नहीं मुझे अपना सामान दे दो और मैं तुम्हारे सामान को अच्छी तरीके सब अपने पास सामान मांगने आप पता चला कि वह उस पर हड़प करके बैट गई देना चाहती नहीं है तो फिर दिर बाद उसका मन हट जाता है कि चलो मुझे सामान नहीं चाहिए क्योंकि यह सामान मेरे घर में जब सलीके से लगा हुआ था मेरी मम्मी के हिसाब से मेरे हिसाब से तब तो अच्छा था लेकिन इस घर में नहीं धंक से समान को नहीं लगाया है बद्भू मार रहा है है ना बिल्कुल बत्तमीजी से समान लगा रखा है तो आई डून वाट एनिफिंग है ठीक है ना चलो अब देखते हैं इंट्रोडक्शन इसका क्या है इस स्टोरी इस स्टोरी इ हमारे मन में थोड़ा सा दया भाव आ जाएंगे इसको पढ़ने के बाद हम सभी के मन में of a daughter who goes in search of her mother's belongings एक ऐसी लड़की की कहानी है जो अपनी मम्मी के सारे सामान को खोजने के लिए जाती है जो इसकी मम्मी ने किसी को दे दिये थे after the war एक war के बाद कहाँ पर यह बात है when she finds them the objects evoke memories of her earlier life और जब वो उन सब चियों को पा लेती है तो the objects evoke memories of her earlier life जब उन सभी चियों को देखती है तो उसकी जो पुरानी खायालात से वो सारे के सारे evoke हो जाते हैं and then however she decides to leave them हला कि उसका मन करता है कि हम पूरा समान छोड़ दूँगी नहीं लोगी behind and resolve resolve का मतलब क् decides to move on और वो कहती मुझे अपनी मां का समान नहीं चाहिए क्योंकि यहां पर बुरी तरीके से रखा हुआ है उसकी कोई इजद भी नहीं किये तो मुझे कुछ भी नहीं चाहिए और यह आगे बढ़ जाती है अपने जियों में right बढ़ते हैं आगे बच्छे अब आप अगर Mrs.S और ने मेरी तरफ देखा लुक्ट एट मी सर्चिंग ये सोस्ते हूँ कि क्या मैं इसको जानती हूं सर्चिंग ली कि एस्पी एप स्पीः केरा इतने कंबचे ह regular है पालेजेंणर्ट जूते हैं कमी होते हैं करोन की दुनिया में कितने लेजेंजा आप तक तुम जानते हो तो तुझे लेजंड्स होते हैं न बहुत कम होते हैं तो मुझे इस बात की खुशी है कि यहां पर फिलाल कम बच्चे हैं कि वो सारे के सारे लेजंड्स हैं और नहीं है तो लेजंड्स बन जाएंगे क्योंकि वो आजित भाईया से पढ़ रहा है तो इस बात की कता ही टेशन कुछी होती है कि हां अच्छा है कम बच्चे है समझ में आरिये बात चलो I am the RBSC बढ़ है बेट अन्रग करंक इस चैप्टर से क्या मेसेज मिलता है बेटा चैप्टर पढ़ा ले फिर मैसेज भी बता देंगे ठीक है जी चलो अच्छा है कोशन पूछन पूछन अच्छी बा अब वो लड़की बता रही कि मैं मिस्स स की डाटर हूं मिस्स स की लड़की हूं she held her hand on the door as though she wanted to prevented opening any further और वो जो लेडी थी यानि कि जो मिस्स डार्लिंग थी उन्होंने गेट को इस तरीक से पकड़ रखा था क्यों चाहती नहीं कि जरा सा अभी और गेट खुल जाए उधन अब ही पहचान पर रहे हैं she kept staring at me in silence और वो मुझे साइले सांती से अग्दम घूरती रही स्टेरिंग का मतलब मुझे वो सांती से घूरती रही ठीक है चलो बढ़ते हैं आगे आगे देखते हैं perhaps I was mistaken मुझे लगा शायद मैंने गलती कर दी अब देखो आपके पास शायद के लिए बड़ी पैरा से सब्सक्राइब आप लोग जब भी बोलतों शायद मैं खाना खाऊंगा मेभी आई इट फूट आप परहाप्स यूज करो है ना परहाप्स के साथ और क्यूज कर सकते हो परचांस परहाप्स परचांस यह सारे के सारे शायद मेभी के अच्छे एक कि साथ वो यह मिसस डॉर्ली नहीं है किसी और के गेट पर जाके मैंने नॉक कर दिया है I had seen her only once क्योंकि मैंने सिर्फ उन्हें एक बार देखा था वो भी fleetingly अब fleetingly का मतलब क्या है for a short time मैंने उन्हें सिर्फ एक short time मतलब थोड़ी देर के लिए देखा था तो यह word important हो जा हूं आप देखना जाकर के playlist में आपर आपको मिले का we are afraid to die मैं पूरा चेप्टर पढ़ा चुका हूं बहुत अच्छा चेप्टर है we are afraid to die नहीं we are not afraid to die होगा ना if we all are together मैं देख लेता हूं उच्छा वैसे मैं पढ़ा चुका हूं I think and that was years ago और मैंने उनसे short time के लिए उनसे मिली थी वह भी बहुत साल पहले it was most probable that it was most probable that I had rung the wrong bell हो सकता है मैंने गलत घंटी बजा दियो गलत घर की दोरवल बजा दी हो the woman let go of the door अब वो जो महिला थी उसने थोड़ा से दर्वाजे को खोल दिया क्योंकि मैं वहाँ से हट चुकी हूं and stepped to the side और वो थोड़ा side में आ गई है she was wearing my mother's green knitted cardigan okay मैंने क्या देख लिया मैंने देख लिया क्यों मेरी मम्मी का green knitted cardigan पैनी थी यह इस तरीके को क्या बोलते है green knitted cardigan और मैंने पचान लिया मेरी मम्मी का इसका मतलब यही है Mrs.Darlene the wooden buttons were rather pale from washing और जो उसकी wooden buttons थी ना जो भी क्या थी है उसकी wooden buttons थी हो कैसी हो गई है पेल यानि की थोड़ी सी खुर्दुरी हो गई है washing करकर के करकर के उसका color जा चुका है color डेल हो गया है आगे देखें she saw that I was looking at the cardigan and half hit herself again अब मैंने जब उसने notice किया Mrs.Darlene ने जब ये बात notice कर ली कि मैं उनके green cardigan को देख रही हो तो उनको पता लगया ओ ये तो समझ जाएगी तो फिर से थोड़ा से जाकर के छुप गई है अब मुझे पता चल गया था कि मैं बिल्कुल सही घर पर आई हूं यही Mrs.Darlene है इनको मैं याद दिलाती हूं कि मैं कौन हूं यह जो बच्ची है न मिससस की डॉर्टर बोल यह मिरी मम्मा को जांती है और यह यह वो क्या रहा है अच्छा वो कैण रही तो मिसस डॉर्लीन कर अच्छा तुम लोग वापस आगे क्या अब उसको लगा था वह और पे गए है भाई सब है न तो वहापस ही नहीं आप आए अपने दोस्तों में अपने दोस्तों में अपने दोस्तों में शेयर वेर कर देना क्यूंकि मैं देख पा रहा हूं कि भाई सब आप शेयरिंग के नाम पर आप लोग बहुत कम जोरो पर कोई नहीं नहीं शेयर करो के तो भी तुमारा बला हो जाए वो भी मुझे खुशी देगा चलो आगे पड़ते है आगे अगे अडोर उपेंड एंड क्लोज इन पैसेज बहाइंड हर अब एक दरवाजा खुला और थोड़ा सा कोई और मास निकल कर गया आप मस्ती स्मेल इमर्ज और जब वो दरवाजा खुला तो एक स्टेल यानि बासी सी स्मेल भी आ रही थी मुझे आये रिग्रिट आई रिग्रिट आई कि मैं तुमारे लिए कुछ नहीं कर सकती हूँ आफ कम हैर्स इस्पेशली ऑन आप से मिले स्पेशली ट्रें से आई हूँ ठीक ना मैं बस आप से थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ चाहती हूँ इड़ी ने क्या मेरे लिया भी कमीने नहीं मुझे कुछ काम बाद में आना ठीकना उसको टरका दिया टाल दिया आई कांट सी यू और बात करना इसा लग की आई है और वो तुमसे सामान लेने आई है तो तुमको भी सामान ले लेगे हमसे वापस इसी लिए उसक चुख लिर लुपुर हो रही है उसी लिए इस ने बोल दिया क्या यह बाद में आना मुझा बिकामने नहीं बात कर पाऊंगी इस तरीके से बिए प्रस कॉलोज The दोर as though no one inside the house should be disturbed और उसने मुझसे कहा क्या उसने मुझसे क्या बोला बस not it कुछ बोली बनी बस अपना सर ऐसे विला दिया और दर्वाजा बंद कर दिया और इस तरी किस दर्वाजा उसे हमें हैं तो पढ़ा धी प्रदा क्या हुआ दिया पदा छला बीया जो कर्टेल था इन फ्रेंट ऑस ये विंडुव किसी नमझे जिए पर यंडर से देखा and would then have asked what I wanted or nothing the woman would have answered it was nothing और साथ उसने पूछा होगा उस लेडी से मिस्स डार्लीन से कि वो कौन थी क्यों आई थी तो मिस्स डार्लीन ने साथ का होगा कुछ नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है न किसी ले भी नहीं आई थी गरते है यह आये लुक्रेड तरह का सैंघाएं पिर सेमान अ क्विसमें नेम्लेट पर अपनी निगाहा डाली तो नेम्प्र बार्ली इस एटॉर नेमप्लेट था उस पर क्या होँ वा थादम्ireट पर लिखा हो अब जैसे विंडो है तो विंडो के बगर में थोड़ी सी जगह होती ही वही पड़ जैम बोला जा रहा है अब इत हायर थोड़ा सा उचाही पर दन नमबर 46 मैंने क्या देखा घर का नमबर क्या था नमबर 46 इस सेक्टर में मैं रहता हूं वह भी 46 है और इस नमबर इसका घर का नमबर भी नमबर 46 है यह विल पाठक यूगल पाठक गूड इवनिंग बेटा चलो आगे बड़ते हैं ऐस आई वह किसी को कोई कोश्चन तो नहीं पोश्चन है भाई स्टोरी में फील आयाता है बट अभी कोई ओल्लाइन नहीं कोई बात नहीं बेटा किसी और के ओल्लाइन हों से क्या फरक पड़ता है तुम ऑल्लाइन हो तुम पढ़ रहा हूँ तो आपको सिर्फ यह ध्यान देना मैं पढ़ रहा हूं कि नहीं आप बागी कोश्चन तो है है नहीं कि कई सारे लोगों आपको कंपीट करना है ऐसा कुछ होगा तो बच्चे और आजाएंगे ठीक ना अभी तो सीखने का मकसद है जितने लोग सी जो जो भी सीख जो अच्छा है और मेरी क्लास में आके हाई लो नहीं किया करू जहिंद से नीचे बात नहीं करते ठीक कि मिर्ड Press को अपनी कि जा रही है अब जब ये घर गयी है ना मिसेस डोलीन को अब ये इसा बगा दिया कि मिसेस डोलीन जो को लिए तुर्सित की तरफ स्टेशन की तरफ अब जहा रहे तो इस रस्ते में इтовकनी मम्मी किया दात है लिए हुँ given me the address years ago, जिन्होंने इसको address बताया था कई सालों पहले, किसका? Mrs. Darlene का, it had been in the first half of the war, और ये कब हुआ था, जब first half of the war चल रहा था, यानि कि war का पहला half वाला part चल रहा था, I was home for a few days, मैं घर आई थी कुछ दिनों के लिए, जब मैं छोटी थी, and it struck me immediately that something or other about the rooms had changed, और मैंने आते ही घर में ये जान लिया, immediately, कि घर में कुछ changes हो गया है, about the rooms, कि घर में कुछ changes है, कुछ बदला-बदला सा लग रहा है, I missed various things, मुझे लग रहा था कि घर में कुछ सामान नहीं है, ये बटा flashback की story बता रही है, जब इसने बोला कि मुझे मम्मी की याद आ रही है, तो भी flashback चल रहा है, जब Mrs. Darlene आती थी, सामाल ले जाती, तो पुरानी कहानी अभी वापस आ गई है, I was home for few days है, जब मैं घर पर थी, बहुत समय पहले की बात है, जब मैं घर पर आई थी, ठीके ना, तम मुझे कमरे में चीजे कम-कम लग रहे थी, माई मधर वह सर्प्राइ इतनी सी बच्ची है, इतनी सी बच्ची है, इसको इतनी हल्दी कैसे समझ में आ गया कि घर में चीजे मिसिंग है, शुड़ाइब नोटे सो कुटी, तो आप पूरे के पूरे चैप्टर विन को चुट्टी बोलने वाले, तो I had never heard of her, apparently she was an old acquaintance of my mother, मैंने कभी उनके बाई मे कि पुराने जान पहचान के होंगी, acquaintance का मतलब उता है, जान पहचान, whom she hadn't seen for years, जिन से वो कई सालों से नहीं मिली थी, तो she had suddenly turned up and renewed their contact, है न, और एकदम से इन दोनों की दोस्ती फिर से होगे थी, मेरी मम्मी और मिसस डॉरलीन की, और इनका जो contact था, वो फिर से renew हो गया थ Since then, she had come regularly, और तब से वो रोज घर पर आया करती थी, ठीक है जी, आगे, every time she leaves here, she takes something home with her, और जब जब वो मेरे घर आती थी, अपने साथ कुछ ना कुछ ले जाती थी, ठीक है, said my mother, मेरी मम्मी ने बताया, she took all the table silvers in one go, वो पूरा का पूरा जितनी भी table silvers थी, वो एक बार म पर, ठीक है, यह भी बास on में आती है, और बताया जाए, see had trouble lugging those large vases, अब भाई साब उनको दिक्कत हुई होगी जब वो बड़े-बड़े vases को हमारे घर से लेगे, बड़े-बड़े वास नियों तो काफी उचे-उचे से, तो lugging का मतलब carrying a heavy object, अब जब वो इतने भारी- क्रेंक भी आ जाता होगा, क्रिक का मतलब क्या है, क्रैंप इन मशल, क्रैंप क्रिक का मतलब क्या है, क्रैंप इन मसल, ठीक है, मुझे यह भी लगता है कि सायद उनकी मसल में क्रैंक भी आ जाता होगा, from the crockerी, का, lugging those large vases, and I am worried that she got a crick in her back from the crocker, my mother shook her head pittingly, और मेरी ममी ने, अच्छे थप थपाया था, पिटी मदा है, आमेकी इतना भारी-बारी सामाल ले जारही है, क्योंकि, सर क्या आप हमारे notice लिखना सिखा देंगे, बिल्कुल सिखा देंगे, क्यों नहीं सिखा देंगे, प्रतीक्षा, और किसी को को कोई कोश्चन तो नहीं, कोश्चन नहीं और केरट आस्कर, सिखंटेड इट टू मी घर सेलफ, है नो मैं तो उसे कभी फोट मिने सकती है, मिस्स डॉर्लीन से, कि कै आप मेरा सामान अपने घर पर ले जा सकती है, लेकिन खुझ मजे स्पोल से का था कि मैं आपका समान अपने घर पर ले जाती हूँ, सिवन इंस्टे या उन्हों ने मुझह से कहा कि मैं आपका समान ले जाती हूँ आपका समान से खूर लोगि क्यूक्य आप यहूदी एंव क्योंकि यहां पर्कर यहूदी हैं आपको उपर अटैक सकता outside आपका सामान चोरी किया सकता है लेकिन मैं तो नहीं हूँ तो मैं आपका सारा सामान अपने पास रख लूँगी और जब आप आओगी वापस तो मैं दे दूँगी तो माई मदर क्राइड मेरी ममी ने चिला की गुस्से में बोला क्या बोला एक वोट सिंप्ली वे इंसल्ट टॉक लाइक ये तरीके की इंसल्ट होगी अगर मैं उनसे पूछ तो अपना समाल लेकर के जा रही है सेव करने के लिए इतना भारी-बारी समान उठा के ले जाती है है बिचारी और मैं उसे पूछो मेरा समान सही से तो रखोगी नहीं इस तो नहीं पूछना चाहिए ना किसी से ठीक है और यह भी तो सोचो बेटा कितना रिस्क ले रही है वो है ना बड़े-बड़े समाल ले आती इस टाइम सी गोज आउट आउट अफ दूर विद फूल सूटकेस ऑफ बैक जब जब वो घर से भार जाती है भरी भरकम सूटकेस को ले जाती है अब पता चला कोई आदमी देख ले जो वार कर रहा है वो भी तो नहीं सोच नहीं होगी है तो ऐसे कैसे पूछ सकते है कि आप हमारे समान को अच्छे से रखोगी कि नहीं ठीक है अधर सीमें टू नोटेस एट आई वोस नॉट एंटारली कन्वेस्ट मेरी मम्मी जो थी वह उनको ऐसा लग रहा था कि मैं पूरी तरीके से कन्वेस्ट नहीं हुई उनकी बास से लुग डट मी रिप्रूविंग ली एंड आफ्टर दैट वी स्पोक नो और अबाउट कभी ममी लोग नहीं गूर देती हैं तुमने यह बात पूची तो इतना कच रहेंगे तो वैसे उन्होंने उनको गूरा मिसे अपनी डॉर्टर को और उसके बाद इन दोनोंने कभी इस बारे में बात नहीं की कि मिस्स डॉर्लीन समान क्यों ले जा रही है क्या वो वापस द अगेन पर फर्स ताइम सिंस दवर और मैं उनी रस्तों पर वापस से चल रही थी वापस से रोम कर रही थी वहीं से रस्तों से जा रही थी जहां मैं वार के पहले जाय करती थी यहां लोग प्र नहीं देना चाहती हूँ क्योंकि I don't want to upset myself क्योंकि मैं अपने आपको दुख नहीं हो तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, मुझे बैट फील हो रहा है, ठीक ना बिटा, आगे देदे, आगे देखते मैसल, with the sight of streets and houses full of memories from a precious time, I didn't want to upset myself, मैं अपने आपको upset नहीं करना चाहती थी, with the sight, जो भी मुझे देखने को मिल रहे, जो भी नजारे हैं streets के, and houses full of memories from a previous time, जो मेरा, जो मेरा भूत काल था, जब मैं छोटी थी, वो जितनी भी चीज़ें थी, मुझे याद आ रहे थी, अच्छे तरीके से, तो मैं इन चीज़ों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना चाहती हूँ, आरुश बोल रहा है, class कब शुरूई थी, बेटा, class 7 बज से होगी, और अगर तुम लेट हो गए हो, तो एक बार यहां से class मत देखो, class को सुरुवास से देखना शुरू करो, जब भी class देखो, life की चकर में मत रहो, अगर तुम लेट आयो, तो फिर सुरुवास से class देखो, ताकि तुम्हें ये ना कहना पड़े की 22 मिनिट का review दो, review में नहीं समझोगे, एक एक चीज को detail में समझो, तभी अच्छे marks आएंगे, तभी answer लिख पाओगे, ठीक है ना, मैं हमें साब बोलता हूँ, किसी भी chapter का explanation आपके लिए बहुत important है, उसकी summary जानना आपके लिए बहुत important है, long answers हो, चाहे short answers हो, अगर कुछ नहीं आता है, औ आप answer कम से कम बना तो लोग अपने आप से, और अगर आपने explanation ही नहीं देखा, कोशन answer देखकर के आ गयो, तो बहुत दिक्कत होती है, मैं भी तो आपकी तरीके कभी intern में था, high school में था, first year में था, तो मैं भी समस्ता हो, कि अगर आप chapter नहीं पढ़ोगे तो दिक्कत होगी ठीक है, बात समझ में आगी, अगे, in the train back, I saw Mrs. Darling in front of me, अब जब मैं train के पास थी, तब मैं दुबारा से वही सब याद करें, कि मैंने Mr. Darling को दुबारा देखा था, I had the first time I met her, हैना, जैसे कि मैं उसे पहली बार मिली हूँ, it was the morning after the day my mother had told me about her, और ये उसी morning की बात है, हैना, जब मेरी ममी ने उनके बारें बताया था, I got up late, अभी उस दिन की बात बता रही है, जब वो Mrs. Darling से पहली बार मिली थी, मैं सुबह देड़ से उठी थी, coming downstairs और senior से नीचे आ रही थी, तभी I saw my mother about to see someone out, तभी मैं देखा कि मेरी ममी किसी को see off कर रही थी, किसी को दर्वाजे पक्रड़े हो कर रही थी, उनको भेज रही थी, a woman with a brought back, और वो एक जो लेडी थी, उनकी back थी, जो उनका कमर थी, काफे जादा चौड़ी थी, brought back थी, there is my daughter, और मेरी ममी ने क्या, see back end to me, back end का मतलब क्या होता, signal, मेरी ममी ने मेरी तरफ signal करके बोला था, वो मेरी daughter है, ठीक जान लिए, तुमारी बेटी है, और उसने pick-up कर लिया क्या, उठा लिया, उठा लिया, सूटकेस को, जो की रखा था, coat रेक के नीचे, यह देखो, सूटकेस रखा है, coat रेक के नीचे, तो इस सूटकेस को ठाली है, और वहां से उठाकर चल दी, ठीक है, यहां पर, यहां out of the house with the heavy case, क्योंकि मैंने जब देखा, इतना भारी सूटकेस है, बिचारी परिशानी से उठाकर के ले जा रही है, और अगर दूर जाना होगा, तो कैसे ले जाएं, तो इसलिए मैंने मैमी से पूछा, कि यह पास में ही रहती है, तो मेरी ममी ने क्या बताया, in Marconi street, यह important ह हो, याद कर लो, तभी देखो, इस शेप्टर का नाम भी क्या पढ़ा है, तभी इस शेप्टर का नाम भी पढ़ा है, भाई साब तुमारा, दा, एड्रेस, क्योंकि यहाँ पर पूरा खेल एड्रेस का ही है, वह और के पहले एक एड्रेस ममा, एक माँ अपने बच्चे को बताती है, अपनी बेटी को बताती है, और जब वह खतम हो जाती है, तब तक उसकी महा नहीं रह जाती है, माखी मिर्थी हो जाती है, वह बच्ची यहाँ पर अद्रेस का काफी हादा रोल है, इसे लिस शेप्टर का नाम भी पर एड्द्रेस, पता, ठीक है न, आगे बने, वेरी गुट मेटा पंकच क्रिकेट अभी बताया ना क्लास 12 की कब होगी क्लास 12 की होगी नेक्स टरंट पर आज 11 की क्लास है बिचारे 11 वाले तुम लोगों के चक्कर में दो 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 दिन सफर कर लेते हैं तो हमारी लगातार क्लास लगा दिता हूं ठीक न हाला कि 11 वाले बच को याद कर लिया था अच्छा तुम बार बड़ सुच रोगी यह क्यों लिखा हुआ है साइड में ना एस 743 यह बेचा उन सभी बच्चों के लिए है जो क्लास 11 या क्लास 12 में है तो अगर उनको कोई भी बैच लेना है क्यूंकि आपके हाफ यरली पास आई गाए है फिर 12 का डिस्काउंट मिलेगा है अगर कोर्स 3000 का है तो धाई हजार के से भी कम का हो जाएगा तो इसलिए आप लोग इसको इसको को लगा करके बैच को जरूर ले ना क्योंकि आपके लिए बहुत फाइदे मन साबित होगा रोज 2-2 घंटे की क्लास होती है और बहुत ही डिटेल कोई को पता होगी नहीं पता है तुम्हें एक बार फिर से लिख देता हूं मेरी मेल आईडी है आदित्य एडी आई टी वाई ए फिर डॉट लगा देना पिर टीवारी लिखना टी आई डब्लू ए आर आई फिर एस दारेट लगा देना फिर लिख देना अड़्डा अधियान रखना अपना फोन नंबर अपना नाम और अपनी क्लास साथ में यह भी बताना वाई टी स्टुडेंट हो या पेड स्टुडेंट हो बस तीन डीटेल्स चाहिए मुझे उसके अलावा मैं फिर ग्रूप में नहीं कर पाता हूं जब तक मेरे पास यह तीनों डीट करेंगी कि अपना सामान ले लो गर तुम लोग सही हो लेकिन कभी ऐसी कोशिस ही नहीं की और मैंने भी काफी टाइम लगा दिया क्यों कि शुरुआत में इनिशली आफ्टर दा लिबरेशन जब हम लोग आजाद हुए आई वाज आपसीलूटली नॉट इंट्रेस्टेट मैं बिल्कुल भी इंट्रेस्टेट नहीं थी अपने सामान में और मैं डरी हुई भी थी आई वोज अफ्रेड आल से आपर लिखा हुए ना कि in the all that stuff and naturally I was also rather afraid of it और मैं डर रही थी कि उसी जगह पर जाना जहां पर वार्स रू हुआ था और अभी डर मेरे दिमाग में चाय है जिसका connection मेरे बचपने से जिससे बहुत गंदी-गंदी आदे जोड़ी है कि मुझे वहां से भागना पड़ा है ना अपनी मम्मी के साथ मेरी मम्मी अब नहीं रही वह समान कितना अच्छे से रखती थी और मैं बस उसी समान के पास अगर जाओंगी तो मुझे बुरा ल को वेन मैं यानि कि वह सबका सब व्यर्थ है जब तक वह अपनी जगह पर नहीं पहुंच जाता जब तक वह सही तरीके से जैसे मेरी मम्मी रखती थी घर पर वैसे लग नहीं जाता हर एक चीज वैसी की वैसी तब तक सब कुछ बेकार है बिटा विनीत हेलो के सर सुन बोय है अपसे आपसे क्या करना भया अपसे केवल एकी चीज का ध्यार नखना जहन बोलने की कोशिस करना अच्छा एक बच्चा क्या हो गया भाई भया को मेल कर देना भया तुम्हें आरूश कौन है बाई सुब्ज के नहीं करूंगा जा भाड में ओ ये चलास में यूज करने लेंग्वेश तो नहीं है भाड में जा वैसे ठीक हम सभी बोलते हैं कोई बहुत बड़ी बात नहीं है लेकिन तब भी थोड़ा सा बेटा कर्ट सी फॉलो करनी होती ना थोड़ा सा प्यार मौबत से बात करनी होती जेंटल रहना होता है क्योंकि अल्टीमेटली जैसे बात हम लोग करते हैं वह कही न कि हमारे संस्कारों को दरशन्टायन हमारे ममी पापा कैसे होंगे हमारे टीशर कैसे कैसे तो अपके बात ख़रने से लोग यह समझ लेंगे कि आपके घर में एसे कुछ होता होगा और Rede about अपना हम लोग किए सो FERिता है याश्ट हम वार्ण निकलते तो अपनी अच्छी इमेज लेकर के निकलते हैं ना कि अपने मुपे गणदगी लेगे करके निकलते हैं ठीक है है कभी-कभी लोधी हेलो बेटा जहिंद ठीक है चलो और कोई समस्य किसी को चलो बढ़िए आगे बढ़े भाई आप लोगों को भी किसी को सुनाना हुआ करें ना बेटा आप मतलब कोई आपसे बत्मीजे से बात करें तो थोड़ा पूलाइटली समझाए करो पूलाइटली समझाओ गिना तो जदा उसके चुल्चुने काटेंगे हैं न कभी कभी होता है कीड़ा होता है वेटा सुलेमानी कीड़ा और कुछ लों के अंदर आई च्छेद पकड़ गुष जाता है कहीं कां से कहीं दूदर की सब्सक्राइब करेंगे दूसरे बच्चों को भूली करेंगे यह भूल जाते हैं कि वह भी इसी भारत मता की संतान है है तो थोड़ा ध्यान रखना है इमेल गलत बता रहा है बटा आधिती डौट तीवारी एसदरेट अड़र 247 डॉट कॉम यही इमेल है बटा ठीक है चलो आगे बढ़े किसी से भी ओबटा इंगलिस मीडियम हिंदी मीडियम ही तो सभी का सेम है संतोष राणी लोधी बेटा है लो नहीं जहिद लिखना है ठीक है जहिद बच्छा चलो हेलो हेलो करके क्या मिलेगा तीन बार है ना पढ़ने पर ध्यान देते हैं और कोशन है तो पूश लो आगे आ जाते हैं आगे देखो बट ग्रेजुली एवरीटिंग विकें मूर नॉर्मल अगें लेकिन धीरे-दीरे सारी चीज़े नॉर्मल होती जा रही है क्योंकि अब जब वार हो चुका है खतम तो आप चीज़े नॉर्मल हो रही है लगातार तो नहीं हमालों किसी के घर पर पूरी जिंदगी उसका दुख मनाते हैं नहीं महीने दो महीने साल दो साल कमी खटकती उसके बाट चीज़े नॉर्मल होने लग जाती है तो वही अब वार हताम हो चुका है चीज़े नॉर्मल हो रही है ब्रेड वास गेटिंग टूबी लाइटर कलर अब ये ये लाइन क् मिलती थी अब उनको अच्छी ब्रेड मिलने लगी वो ब्राउन होती थी काफी लेकिन अब वो लाइट ब्राउन लगी अनिके अब उनकी क्वालिटी अच्छी होती चली जा रही है यह बताने की कोशिस कर रही है that bread was getting to be lighter color there was a bed you could sleep in under a room with a view you were more used to glancing at each day और अब आपको एक बेड़ भी मिला हुआ हुआ है and one day I noticed I was curious about all the processions that must still be at that address और फिर मुझे लगा कि चलो अब अपने समान को आपस लेने चलते हैं जो भी उस address पर मेरी मम्मी ने दे रखा है उनको आंटी को दे रखा है I wanted to see them touch or remember मैं अपनी सभी चीयों को क्या करना चाहती थी देखना चाहती थी अपने परती प्यार को मेरी मम्मी के प्रच को मेरी मंमी के विल को मैं मैंसूस करना चाहती थी ठीक है आगे after my first visit मेरी first visit के बाद मेरी पहली विजेट मेरी जब मेरी पहली विजेट क्या होगी फ्यू टाइल हो गई या निकी वेस्ट हो गई बरबाद हो गई है ना तो मिस्स डार्लिंग्स हाउस I decided to try a second time मैंने सुचा मैं दुबारा एक बढ़ जा करके देखती हूं now a girl of about 15 opened the door to me और इस बार एक पंदरह सागी लड़की ने दर्वाजा खुला I asked मैंने उसे पुछा कि तुमारी ममी घर पर है तो उसने क्या बताया no my mother doesn't add my mother's doing an around no matter I said I'll wait for her तो उस बच्ची ने बताया कि मेरी ममी समय कोई काम कर नहीं है कुछ जॉब या टास्क मोलते मेटा मेरी ममी समय कुछ काम कर रहे है थोड़ी दिर में आएंगी तो मैंने बोला कोई बात नहीं तब तक मैं अंदर वेट कर लेती हूं ठीक है उसने दर्वाजा खोला बैठाला I followed the girl along the passage है ना वो जो बाल वो जो क्या होती है बरामदर था मैं पैसेज को पार करके गई अंदर एन ओल्ड फैशन आयर्ट हनुखा हांग नेगंस्ट वो मिरेर और एक old-fashioned जो हनुखा था जो कि यहиком बेर होता है कैंडल ओर रोता हुटा वो टंगा वुआ था मिरर के बगल बेर हनुखा क्या होता है यह होता है हनुखा आप हनुखा जो हर्ब्र्व होते हैं हिब्रू जन जाती के लोग होते हैं वह सिस्ट क ओसका कामा जाता है यह क्या होता है यह हनुखा होता है आगे देखते हैं यह सका REMान कि देखस का था होता हुँ ए de देना सिंगल केंडल स्टिक इस यह लोग हनुखा वाले दिन सिर्फ एक एंडल स्टिक से काम चला लेते थे इंस्टेड आफ उस इस नहीं करते थे लेकिन असने इसको यूज करना सुरू कर दिया ठीक है आगे वोंट यू सिट डाउन आस द गल तो फंदरा साली लडकी ने ब मैं रुख गई बिल्कुलist surprise हो गई क्या देख कर की त्**** कमरे में living रूम में जो भी सामान था वो सारके सारा उसका सामान था जो मिसस डाड्लीन है वो आरा सामान उन्हें अपने फायदे के लिए यूज कर लिया था अपने घर में यूज bubble लिया था जिसे विनीत ग्रामर भी पढ़ाई जाएगी भाई अब कब पढ़ाएंगे तो हमें भी नहीं पता है सच बता रहें जब तक यह चैप्टर्स नहीं हम कंप्लीट करा लेते हैं उससे पहले तो हमने ग्रामर के बारे में नहीं सोचा है बेटा करना नंसी फील करना ठीक है ना नमनकौशिक हेलो हाई नहीं बेटा जैहिंद बोलने की हो रही है ठीक है ना भारत के बच्चें है अपने ना मनकौशिक हेलो बेटा इब राहीम जैहिंद बेटा हैनल्ल आगे बढ़े ब्दै चलो नमस्ते Master जी नमस्ते अम्रित सेत्मेंट कra क्या मतलब है अब देखो घर तो दूसरे का सब्सक्राइब樂्भी मैं श्रानी लोधी सर वोइस दा protagonist of the address protagonist का मतलब पता है protagonist का मतलब हिरो उसी का उलटा होता है antagonist protagonist or antagonist antagonist villain होता है protagonist hero होता है और मैं समझ भी नहीं पा रहा हूं मैं मतलब word meaning तो आपको बता दे रहा हूं कि यह protagonist कौन है of the address अच्छा तुम यह पूछ रहा है hero कौन है अस movie का यार इस movie फोल कि कई लिडिंग करेंटर अगर बोलो कहा तो यह मिसस की लड़की के घुकिन हीरो बोले नहीं तोड़ा अलग होगा स्टोरी तो रही सिर्देंग करें NO अज़ो आइफान मैसल फिन लगवेड संस्ट इंग लिटा फिंगित वंट जी अगें बट विच आप्रेज़ मी इन दे स्ट्रेंज एक्मास्फियर मैं उन सभी चीजों के बीच में थी मिट्स का मतलब बीच में थी जिनने मैं बिलकूल भी नहीं देखना चाहती थी लेकिन अब ऐसे एक्मास्फियर में मैं देख रही हूं क्योंकि चीजों को ढंग से नहीं साथ बहुत यादा बिल्कुल पागलों की तरीके आपर कमरे में रखा गया है ठीक है जी चलो बच्छा क्या बोलना है विया सर कौन सी क्लास का है बच्छे इब्राहिम भाई यह क्लास 11 का है चैप्टर नंबर टू चल रहा है किताब का नाम है बिटाई स्नैप सॉट और इ क्यों सब्सक्राइब करना को सब्सक्राइब तब ठीक कर्ट सी होती है और विकॉस आफ टेस्लेस वे एवरीधिंग वास अरेंजड और मैं साहिद इसलिए भी अपरसे बहुत अजी फिल कर रही थी क्योंकि सब कुछ बहुत ही बत्मीजिस टेसलेस बिल्कुल ढंग से नही की स्मेल डैट हंग देर और चुंकि जो भी फरनीचर था उससे सीलन की मैं का रही है कमरे में पानी की मोईस्ट है तो इन सभी चियों की बद्बू आ रही है तो मुझे अच्छी नहीं लग रही हूंड है काफी जादा सीलन रख किये आई डोंट नो बटाई से कृटली क्य इसकार्सली डेर टू लुक अराउंड मी है ना मैं चाहती तो नहीं थी लेकिन मने एकदम डरते हूँ अपने चाहनों तरफ देखा दा गर्ल मूव डचेर उस लड़की ने मेरी तरफ एक चेर बढ़ा दी आई सैट डाउन में बढ़ गई बैट गई बैट गई इस पर करना सुरू किया सम्वेर ऑन दा एज देर शुट बी अबर्ण मार्क डैट हैड नेवर बीन रिपेर क्योंकि मुझे पता था यह जो टेवल के उपर टेवल कवर है न वह जल गया था और मैं जब उसको करूंगी तो मुझे बर्ण मार्क मिल जाएगा क्योंकि उसको कभी र और हर और मैंने अपनी मम्मी के लिए चाय वैसे ही बनाएगी क्या तुम भी चाय प्योंकि तुमारी लिए भी बना दू तो विल यू है वकप थैंक यू तो मैंने बोल दिया थैंक यू हां मतलब पीना चाहूंगी आगे आगे आई लुक डप मैंने चारनों तरफ देखा देखर पुट कप्स रेड़ी ऑन ओन देटे टेबल वह लड़की क्या कर रही हिथी कप सको टेटे बल पर रख रही थी वह जो ट्रय होती उसको टी टेबल भूल गया है आपर शी हैद आप रोट बैक जैस्लब बैक घर मलते हैं अ और इस लल्की बीजु इस लड़की की व was a gold border और इसका देखो golden border भी था on the lid I remember मुझे याद था क्योंकि यह सब सारा सामान भी मेरा ही तो है जो यह लोग यूज़ करने see opened a box and took some spoons out उसने box को खोला और कुछ spoons को भार निकाला that's a nice box मेरे बोला यह तो बड़ाई अच्छा box I heard my own voice और मुझे अपनी आवाज तुनाई दे रही थी लेकिन इट वाज स्टेंज वाइस लेकिन थोड़ी अजीब सी तुनाई दे रही थी अब देखो कमरे में कभी कभी नहीं होता है तुम जब कुछ बोलते हो तो इको होता है तुमारा sound तुमको ही सुनाई हो देता है त पॉल रही है तुम जानती है उसके बारे में वह जो मिसस डॉर्लीन की बेटी है फंदरह साल की और मेरी तरफ मुझे मेरी लिए चाहिल एई सी लावड़ू हस करके बोली माई मधर सेज इट्स एंटीक है जो लेट से हैं सारी मेरी ममी बोलते हैं सब अंटीक है वी आफ कहती है मिस्स डॉर्लीन की लड़की हमारे पास और भी बहुत सारी एंटीक चीजह है कमरे में दर उसने उंगली करके दिखाया है यह देखो वह देखो ऐसे करके ठीक है आगे देखते है आई है नो नीड तू फॉलो हर है लेकिन मुझे उसके हैंड को फॉलो करने जो ऐसे इसकंड रहे हैं अब देखो जो पिक्चर्स होती है में या और उसमें फोटो लेटिक है अब पेंटिंग तो मैं देख रहे थी जो टी टेबल पर बनी हुई थी, क्योंकि उसमें क्या बना हुआ था, क्योंकि उसमें पेंटिंग किसी इसकी बनी हुई थी, एक एपल की, अब देखो मैं हमेसा चोटे से क्या चाहती थी यह जो प्लेट है उसमें दो एपल के कई सारी प्लेट से नियों में कभी किसी मैंगो बने तो छोटे बच्चे नहीं सोचते कि चलो इस मैंगो को निकालने पर वो तो फोटो है ना जैसे कि हन्मान जी को लगा था कि चलो जाते है वो जो उपर सूर दिख रहा है उनको दिख रहा था और इंज और इंज और इंज और क्या थोड़ा सा ये लो ये लो तो उनने सुचा ये मैंगो इसको जाकर खाले थे उसी तरीके बच्चों को भी लगता है कि यह दो प्लेट में एपल बना एंपल को निकाल के खाल ले ठीक है बच्चा संध में आरी बात बहुत अच्छे एंटीक का मतलब क्या होता है भईया बच्चा पूछ रहा है तो इंटीक बीटा वो चीजें होती है जो बहुत ही कमाल के उतनी जो प्रैश्यस होती है काफी ज्यादा उन्हें आप एंटीक बोल देते हो ठीक है भाई चान्दी नैंसी दोनों का अंसर मिल गाँ आगे बढ़े तो आगे क्या है भाई as a child I'll always fancy the apple on the putrid plate we use it for everything अब वो कौन बोल रही है अभी वो लिलकी बोल रही है Mrs. Darlene की डाटर मिसस दॉर्लीन की डाटर क्या बोल रही है Mrs. Darlene की डाटर क्लिए के सी सेट वांस वी एट ओफ दे प्लेट वेर अन दे वाल ये जो एंटीक है ना मेनी ममी बोल थी एक बार तो हम लोग उने इस पर खाना भी खाया था और इतना हसा के बोल रही है बताव कितनी किलस रही होगी उसकी वह जो इतनी एंटीक चीजें है उस पर तुम खान चाहती थी उने अंटीक प्लेट पर बट इट वाज़न एंटीक प्लेट पर कुछ स्पेशल फील नहीं हो अखाने में I had found the burn mark on the table cloth अब ये किसने बोला आई याने कि ये बच्ची बोल रही है कौन बच्ची ये जो मिसस एस की लड़की बोल रही मैंने टेबल मार्क बर्न पालिया था कहां पर जहां पर वो जला था टेबल क्लॉथ मैंने बर्न पालिया था दा गर्लूड क्वेशन इंग ली एट मी और वह बिल्कुल कोशन से देख रही थी मिसस डॉलीन की कि इसको कैसे पता है कि यहां पर एक जला हुआ पार्ट भी है तो मैंने क्या बोला देखते हैं उसके आधी हो जाते हो लेकिन आगे क्या बोल रही है यूँ अली नोटिस लेकिन आप उन सब इचियों को तभी में नोटिस करते हो वेल सम्थिंग इस मिसिंग बिकॉज इट है और वहां पर यह चीज हुआ करती थी लेकिन अभी नहीं दिख रही है वो थोड की लड़की मिसेस डॉलीन की लड़की कौ मजे की बात तो ये है इस चैप्षर मेना मिसेज एस की लड़की का नाम बताया है न मुझक है छो हलाए कि दिक्कत नहीं हो रही है पर होता है ना अब आथा रो राइटर ओ तो यह थोड़ी समझदारी दिखाऊ नाम दे देते पचास बार उसका नाम आ रहा है मिससस की डॉटर और अब इसका नाम आने लग गया मिसस डॉर्लीन की डॉटर भाई जब उसको एस नाम दे सकते इसको दे देते मिससस की डॉटर मिसस जैड है ना जैड हो गया कोई नाम दे देते पर नामी नहीं देना मजे ले रखें यार हम लोगों के ठीक है आगे आज़ो अधित्याम शामी जहिंद भाहिया ऑफिजल तिवारी जी थैंक्यू बेटा बहुत-बहुत धन्यवाज और जहिंद आगे बड़े तो मिसे तो मैं लगता यह न दो नाम दीट इस इंपल अपल तो में मिससस की डार्टर मिसस डॉर्लीन की डार्टर एसकी डार्लीन की पलानी फलानी दिमाकी धिमाकी मझे ले रहे हम लोग भी भाल तो कि अग्या जो यूग के आज़ो यूग तो ना यह दूसरे के घर में इनके घर में कफी बड़े बड़ी चीजे जगे जादा है और चीजे कम है थोड़ा सा हॉलो हॉलो सी आवाज आ रही है आई वेंट आ लेकिन में लगातर बोलती रही आई रिमेंबर माई मदर वन्स आस्ट मी इफ आई वूड हर पॉलिस दा सिल्व अब यह कौन है तुमको समझना चाहिए यहां पर आई एस की डॉटर है किसकी एस की डॉटर मिसेज एस की डॉटर की बात हो रही है एक बार मेरी मम्मी ने मुझे पूछा था तक क्या तुम यह जो सिल्वर को पॉलिस करने में मदद करोगी तो उस दिन मैं क्या कर रही थी वेरी लॉंग टाइम और पहले की बाद है और क्या परहापस ऐड टूरे जो कि मुझे गर पर रहना तार में बोर रही थी तो मेरी मम्मी ने बोला क्या तुम सिल्वर को आकर के मेरे साथ साथ साइन करने मदद करोगी तो उसने क्या पूचा मम्मी से सी हैड नावर आज में विफोर हला कि मेरी मम्मी ने कभी पूछा नहीं था मुझसे इस सब काम करने के लिए लेकिन उस दिन वो इल थी थोड़ा उनको भी मा बुखार था इसलिए उन्हों मुझसे का था करवा दोगी क्या तो आई आज माई मदर विच सिलवर सी में तो मैंन सारी की सारी चीँजिए इस्पोन जो नंकी चमचे हैं जो नंके काटें और जोचिन की नाइश से चांदी है यो उसको पहली बार पता जल रहा है जब ममी ने बोला जिस एंट नहीं चांगातें उसको इसे पहले पता ही नहीं था जिस चमच से ओगा रही है जिस फॉर्क से तो प्याज काट देती है वो सब का सब सिल्वर का आज इसको सुना तो एक दम अमेज्ट हो गई अफ कोर्स एंड देट वोज दा इस ट्रेंज तिंग और उस दिन में दम स्ट्रेंज मतलब की अच्वंजस में पड़ गए थी कि आई डिंट नो दा कटलरी वी एट ऑफ एवरी डे वह सिल्वर मुझे पता ही नहीं था तब तक कि जिस कटलरी कौम लोग यूज कर रहे हैं जो सारा समान लोग खाने भीने में यूज करते हैं वो सब का सब सिल्वर का है इतने अमीर लोग हैं क्या हम आगे आजो दगर ला आखरी में बड़ा अनकमफटेबल हो रहा है सच बता रहे यह ऑथर को में दो थपड़ मारता अगर में सामने आ जाता हला की लेड़ी है इसलिए नहीं मारेंगे इतनी मूर्ख लेड़ी है नाम नहीं लेख पारी आई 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 कर रही अब हम तुमको समझाए न English की महीना को सचल रहा बहित महीना चल रहा है तुम्हारा अगस्त वह भी खताम होने वाला सितंबर सुरू ओने को आ गया और अब तुम पूछ रहा है इंग्लिस कैसे स्टार्ट करें सरम करो थोड़ी सरम सरम आती है चुलूबर पानी है घर में चुलूबर पानी लो अब दूब के नहीं मरने को कहेंगे कोई नहीं दूब के मरता है मजाक है वह बात चुलूबर पानी लो उसको मुझे मारो थपड़ की तरीके और जब वह गाल में जब तक तक लाल पीलना हो जाए तब तक कोशन पूशने मता नाम से बताओ क्लास 12 क्या यह क्या तुम अपने बच पूछ रहे हैं कि भाईया हमको बता दो कैसे हैं क्लास शुरू करें अरे चिरकोट सरम कर ले भाई आ जाव आगे आई बैट यू हम मैंने मिसल एस की लड़की पूछ रहे है मैं तुमसे बैट करती हूं डॉरलीन की लड़की से तो मैं भी नहीं पता होगा तुमारे घर मे भी क्या है कि तुमारे घर में क्या है you don't know it is either कि तुमारे घर में क्या है अरे तुमारे घर की भी जो चंबचे हो की लड़की अच्छा हमारे घर की भी सिल्वर की अच्छा वेल डू यू नो क्या तुमको पता ऐसी हैजिटेटेट हैजिटेट करके सी वाग्ड टुदा साइड बोर्ड एन वांटेट टू ओपन ड्रॉर वह गई कहां पर साइड बोर्ड पर और उसने ओपन किया ड्रॉर ताकि वह चेक और सकी व सब इसलवर कहीं हिए लुक इट इस इन हीर मैं देखती होनगे सिलवर का कैने में यहीं पर रखाय आई जंड़ आप में तब कुछ अलगे अभी आई काउन है ठीक है अब यहां पर देखो यह पिछले सेंटेस में आई काउन था इस वाले सेंटें अग आगे हो गए वाकई में काहं बोलने पूल लिए बोलत अपप अब मैं उचल पड़ी क्यों उचल पड़ी भाई साप कौन उचल सुल पड़ी वैली अज़ने डक्टर मिसेस की लड़की तूछ पड़ी I was forgetting the time क्योंकि मैं टाइम ही भूल गई थी I must catch my train मुझे अपनी ट्रेन पकड़नी है she had her hand on the drawer और उसका हाथ अभी भी ड्राइब परी था किसका Mrs. Darlene की लड़की का don't you want to wait for my mother क्या तु मेरी मदर के लिए वेट नहीं करना चाहती हो दर्लीन की लड़की बोल रही है no I must go और ये Mrs. S की लड़की बोली नहीं मुझे जाना है जाना है I walked to the door है न मैं जाना चाहती हूँ I walked to the door मैं दर्वाजे था गई the girl pulled the drawer open और वो लड़की का अभी भी ड्रॉर था खुला हुआ था यानि की डॉलीन अभी भी डॉलीन की लड़की अभी उसको ट्रॉर को खुले हुई थी I can find my own way मैं अपना रस्ता देख सकते हूं ये किसने बोला ये बोला एस की लड़की ने As I walked down the passage I heard the jingling of spoons and folks अब जब मैं पैसे जैनि कि वहां से ब्रामदे से निकल रही थी तो मुझे जिंगलिंग यानि की चम्मचों और बाकी सब folks की आवास तनाई दे रहे थी जब वो खनकती है क्यों क्यों चेक कर रहे थी कि वाक़ी में सब silver का है की नहीं है आगे देखते हैं at the corner of the road I looked up at the name plate और फिर corner of the road पर मैंने क्या देखा name plate पर दुबारा देखा Marconi street लिखा था it said यानि कि जो name plate थी वहां पर Marconi street लिखा था I had been at number 46 और मैं number 46 में होकर क्या गई हूं मतलब address पर the address address was correct address था but now I didn't want to remember it लेकिन अब मैं नहीं चाहती इस address को याद करना बिल्कुल भी I won't go back there because the object that are linked in your memory with the familiar life of former times instantly loot their value when severed from them severed का मतलब होते कि इसी को अलग कर देना अब देखो यहां तक समझो वह बोल रही है कि मैंने देख रिये मार्कोनी स्टेट लिखा है और मैं number 46 house में होकर क्या आगी लेकिन अब मैं उन समानों को बिल्कुल नहीं चाहती जितनी भी थेंग सो अपने पास रखे मुझे नहीं चाहिए क्योंकि उन सबीचियों का महां तु तब तक था जब तक वो मेरी मम्मी ने मेरे घर पर अची त लगा रखा है अब वो समान मेरा नहीं रहा है अब वो समान इनका हो गया है और यही यूज़ करी चुट्टे लोग वो यूज़ करते रहा हमें नहीं चाहिए ठीक है चलो आगे देखते हैं भाई सब आगे कहां आगे फ्राइब यू सी दम अगें इन इस ट्रेंश राउं खिडकियों पर क्या लगे हुएं ऐसे टेप लगा हुआ है काले काले कलर के टेप लगे हुएं चिपकाने के लिए चीज़ों को क्योंकि थोड़ा सा पुराना टाइप का घर जहां में रहती हूं जाओंगी इसका मैंने अपने आपसे वादा किया और तिंग्स आई हैट टू फॉर्गेट डैट वोट बीड़ इस यस्ट हला कि मुझे इतनी सारी चीज़ों को आसानी से बुला दूँगी और बिल्कुल विन चीज़ों को याद नहीं करूंगी यह सारा समान मेरा नहीं ह क्योंकि अभी मिसेज डॉर्लीन का हो गया है वह अपना मजा करें खोश रहे लें चुट्टी फिक है चलो आगे आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद थैंक यू और बच्चा मैं बार बार आपसे बोलता हूं आप लोग मेरी बात मानते कितना हो मुझे नहीं पता लेकि कि मैं जितनी मैनत करता हूं उसके एवज में अगर तुम शेर करते हो तो बहुत चोटी सी चीज है पर शेर कर देना क्लास को आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद इसी तरीके से जुड़े रहो क्लास में दुराटे कारते रहो कोई भी क्वेरी है कोई भी समस्या है से पूछ लो दो मिनिट का समय आपके पास I am giving you two minutes if you have any query you can ask me share कर देना like कर देना और comment जरूर कर देना बाकी कुछ भूल जाओ पर comment मत भूज़ नहीं ठीक है भाई इस चैप्टर के सारे important questions होंगे चाहे हो short हो चाहे हो long हो you will get all the questions all the answers in one video ठीक है न जितने important होंगे short long सब एक video में मिलेगा तब तक के लिए जहिंद मेहनत करते रहो धर्राटे करते रहो